पतवार बनूँगी, लहरों से लड़ूँगी, हर मुझे क्या बेचेगा रुपया।
Hey guys, this is Aparajita. Welcome back to my channel Socialmudde. क्यों होता है रेप? क्यों होता है मानसिक शोषण? क्यों समाज अभी भी औरतों को एक हवस की नज़र से देखता है? क्यों? कौन देगा इसका जवाब? कितना लड़े और ये बेटियाँ, और क्यों लड़े? फंडामेंटल राइट्स आप उनसे नहीं छीन सकते। पिछले पाँच सालों की डेटा मैं आपको नहीं देने वाली, मैं आपको इसी साल की डेटा बताने वाली हूँ। हम सबको पता है कि ये साल कितना खराब है। कोरोना वायरस के कारण हम लोगों से दूरियाँ बनाए रखते हैं, मास्क के बिना हम किसी से बात नहीं कर सकते, किसी के सामने रह नहीं सकते, किसी को छूने के बाद, कहीं पे कुछ खरीदने के बाद हमें हैंड सैनिटाइजर यूज़ करना पड़ता है। पर ऐसी हालातों में भी रेप हो रहे हैं। ऐसी हालातों में भी लोगों ने एक बार नहीं सोचा कि हम किस तरह से ऐसे काम करें या हम क्यों करें। उन्होंने अपनी जान के बारे में भी नहीं सोचा। Women kidnapped in Patna mall, raped at gunpoint. 19-year-old gang raped in Bhopal. Man sexually assaults 5-year-old girl in Hyderabad. Two men raped a 17-year-old girl in UP. Assistant Sub-Inspector of Police in Odisha Puri raped a married woman. Man raped his 14-year-old daughter after having a fight with the mother in Punjab, Firozpur. A 16-year-old girl raped by 6 persons and 2 minor boys in West Jaintia Hills District. 4-year-old girl abducted, raped by a relative in Telangana. A 45-year-old man raping his employee in Mumbai. क्या इतना काफी है या फिर आपको अभी भी और सुनना है? मैं ये सारे न्यूज़ रोज सुन सुन के थक चुकी हूँ। मैं नहीं जानती कि ये सिर्फ इतने ही केसेस है या फिर और भी ज़्यादा केसेस है। ये तो सिर्फ वही केसेस है ना जो रजिस्टर होते हैं, जो हमारे सामने आते हैं। ऐसे कितने ही सारे केसेस होंगे जो रजिस्टर नहीं होते।
जो घर वाले नहीं बताते उनकी इज्जत के बारे में सोच के, जो लड़कियां नहीं बताती, या तो डर डर के रहती है या मर मर के।
इन नवजात शिशुओं की क्या गलती है? पैदा होना कि पैदा होते ही कोई रिलेटिव तुम्हें मार डालेगा, तुम्हारे मुंह से माँ नहीं आह निकलेगी। इन औरतों की क्या गलती है? औरत होना, मर्दों को पैदा करना, इन्हें पाल पोस के बड़ा करना ताकि ये कल को किसी और औरत का शोषण कर सके। इन साठ सत्तर साल की दादी नानियों की क्या गलती है? इस समाज से एक सहारा मांगना अपने बुढ़ापे में। क्यों आप ये बात नहीं समझते कि एक औरत पे अपना गुस्सा, अपना जोर निकालना मर्दानगी नहीं होता? क्यों आपको लगता है कि आप इस दुनिया के धरोहर है? कभी आप लोगों ने ये सोचा है कि अगर हर माँ ने ये सोच लिया कि उनको बेटा पैदा नहीं करना है और कोख में रहते ही उसे मार डाला या पैदा होने के बाद उसे दूध के गमले में डुबो के मार डाला, तो आपके इस पुरुष समाज का जिसमें आप अपनी मर्दानगी साबित करते हो उसका क्या होगा?
मेरी सरकार से एक गुहार है, प्लीज़ हमें सेफ्टी चाहिए। आपने हमें प्रॉपर्टी राइट्स दिए, थैंक यू सो मच, पर आपने ये सोचा है कि अगर आप हमें सेफ्टी देंगे, हमें ऐसी जगह काम करने का एक मौका देंगे, इंडिपेंडेंट होने का एक मौका देंगे, तो हम अपना प्रॉपर्टी खुद भी बना सकते हैं, हम खुद भी मेहनत कर सकते हैं, हम खुद भी ओवर टाइम वर्क करके पैसा जमा करके अपनी प्रॉपर्टी बना सकते हैं, हम खुद अपने पैरों पे खड़े हो सकते हैं, अपने माँ बाप को खुश रख सकते हैं। प्लीज़ सरकार, प्लीज़ हमें सेफ्टी पहले दीजिए, प्रॉपर्टी से पहले सेफ्टी दीजिए। rapist के लिए एक ऐसी सज़ा जारी कीजिए ताकि उसको रेप करने से पहले वो सोचे, वो डरे। आपको ऐसा लग रहा होगा कि मैं कितनी ब्रूटल हूँ जो उनको जीते जी नर्क की सज़ा सुनाने का फरमान मांग रही हूँ, पर आपने ये सोचा है कि छः छः सात सात लोग जब एक राह चलती लड़की का शोषण करते हैं, जब नवजात शिशु के साथ ऐसी ब्रूटल हरकतें होती है, जब सत्तर अस्सी साल की औरतों को इस तरह से शोषित किया जाता है, तो क्या वो ब्रूटल नहीं है? क्या इनको नर्क की सज़ा नहीं सुनानी चाहिए? क्या लगता है आपको? वो भी ब्रूटल है, बहुत ब्रूटल है। क्यों ना खौले इन औरतों का खून? क्यों ये औरतें रात को नाइट ड्यूटी से डरे? क्यों पुलिस वालों से डरे? क्यों उनको एक भाई का, एक लड़के का सहारा चाहिए कहीं भी जाने के लिए? क्यों? आपको पता ही है कि इंडिया में इन rapist की क्या सज़ा होती है। चलिए जानते हैं कि दूसरे सारे कंट्रीज़ में कैसी सज़ाएं होती हैं।
चाइना में डेथ सेंटेंस नहीं तो कैस्ट्रेशन होता है। सऊदी अरब में पब्लिक के सामने उनका सर काट दिया जाता है। अफगानिस्तान में सर पे गोली नहीं तो फांसी। इजिप्ट और ईरान में फांसी। इंडिया में भी ऐसा क्विक डिसीजन लेना चाहिए। क्यों यहाँ पे लोग सहम नहीं जाते? क्यों यहाँ पे हमें तुरंत ही कोई डिसीजन नहीं मिलता? जब पता चला कि कोई इंसान कल्प्रिट है और वो वाकई में दोषी है तो उनको तुरंत ही सज़ा होनी चाहिए। दोस्तों, मेरी एक रिक्वेस्ट है, प्लीज़ ये वीडियो अपने हर जान पहचान वालों तक पहुंचाएं। इतना शेयर करें कि ये गवर्नमेंट तक भी पहुंचे, हम लोगों में एक अवेयरनेस ला सकें। हमारे घर पे माँ, बहन, दादी, हमारी गर्लफ्रेंड, हमारे वाइफ, हमारे दादी नानियों को हम उनकी ताकत बताएं, उनकी कमज़ोरी नहीं। वो एक बेखौफ और आज़ाद ज़िंदगी जी सके।
बेखौफ आजाद है जीना मुझे, बेखौफ आजाद है रहना मुझे।
दोस्तों, आप मेरा ये वीडियो लाइक नहीं भी करोगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं, पर प्लीज़ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए हर उस इंसान तक जिनको आप अपने लाइफ में ज़रूरी समझते हो। और ये शेयर करने के बाद प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना, ताकि आपको सारे मेरे आने वाले सामाजिक मुद्दों पे वीडियोस मिलते रहे। Thank you.